हेई गाइज वालकम बाक टी जुरो स्टेडी बोइंट और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके SSCJE 2018 में आपके मेकैनिकल इंजिनिरिंग के जितने भी मोस्ट इंपोर्डन टॉपिक्स आ रहे हैं और जिन में से जादा से जादा कुश्य आ रहे हैं लाइक आपके चार से पांस टॉपिक्स ही ऐसे हों जिसे आपके 50 नंबर का पेपर आ रहा है तो हम उसे के बारे में बात करते हैं तो गाइस यह जो आपके मैंने सभी इंपॉर्डन टॉपिक्स लिखे हूँ है और इन में से मैं बतायता हूँ कि क्या क्या टॉपिक्स के अगर आपको टॉम और मशीन डिजाइन नहीं भी होते है बिकाउज मशीन डिजाइन के आपके दो से तीन कर सकते हूं उसी के साथ आपके engineering mechanics के आपके 2-3 question मिलेंगे और SOM को आपको 4-5 question देखने के लिए मिलेंगे उसी के साथ आपके first law of second law of thermodynamics ठीक है यह आपके कम से कम 7 number का आएगा सिर्फ और सिर्फ यह दोनों ही topic ठीक है और एक चीज़ आपको बता दू कि SSTJ के exam में बहुत अच्छे और बहुत जाद माक्स की questions आते हैं fluid mechanics और thermodynamics से आपको 20-20-30 number के questions देखने के लिए मिल सकते हैं ठीक है तो अगर आप अपने questions की practice कर रहे हैं तो guys आप मने छोड़े topics तो छोड़कर बड़े topics पर जादा ध्यान दीजेगा ठीक है उसे के साथ आपके कुछ questions इन्हें है यह जो आपके मैंने जहां पर जो topic लिखे है वो आपके सारे complete topics लिखे हैं जिस इस topic से आपके questions आते हैं ठीक है तो air standards से भी आपके कुछ questions आते हैं IC engine performance से भी आपके एक से दो questions आते हैं इससे guys आपके तीन questions आते हैं so guys minimum तीन questions आपको इससे देखने के लिए मिलेंगे so guys boilers की भी practice कर लेना अच्छे से air compression and air cycles इससे आपके चार questions के आसपास questions आते हैं principle of refrigeration plants से भी आपको दो के आसपास दो से तीन questions देखने के लिए मिल सकते हैं nozzle and steam turbine guys इससे आपके बहुत important questions आते हैं और ये आप में अगर सभी practice कर ले तो इसको जरूर कर लेना 4 से 5 questions आपको इसके भी देखने के लिए मिल सकते हैं so guys जैसे कि आपने देखा कि tom से आपके 6 से 7 questions आपको minimum देखने के लिए मिल सकते हैं tom और dome से आपके 20 number के आसपास total questions आएंगे ठीक है वहीं आपके 7 questions आपके 1st low, 2nd low से minimum आएंगे ही आएंगे तो इसको जरूर कर लेना और आप पूरे syllabus में देखोगी कि आपकी thermodynamics कितनी जादा filled है ठीक है IC engine combustion इससे भी आपके questions आते हैं बड़ इतने जादा नहीं आते हैं और आपके नीचे मैंने आपको ये सब भी बता ही दिया है तो आप आगे move करते हैं fluid mechanics की दरफ so guys अब हम बात करते हैं आपके fluid mechanics की properties and classification of fluid सिर्फ आपको इससे ही तीन से चार question देखने के लिए मिल जाएंगे ठीक है fluid statics के उपर आपको question आएंगे इसके उपर आप numericals भी आ सकता है measurement of fluid pressure ठीक है इस type के questions आपके बहुत जाद आता है fluid kinematics, statics, dynamic of ideal fluid, measurement of flow rate, basic principle, hydraulic turbines इससे भी आपके simple numericals भी आ सकता है या फिर simple आपके theory based questions भी आ सकते है तो कि आसपा centrifugal pump और classification of state से आपके एक से दो question आएंगे ठीक है तो आपके fluid की आपका जित्ता भी syllabus है इससे आपके 20 के आसपास questions आते है ठीक है तो अगर आप practice कर रहे हो कहीं से MCQs की like RKJN या RS खुर्मी से तो आपको क्या करना है जो जो topics मैंने बताएं like 10 number, 20 number, 7 number उन-उन topics को आपको जरूर करके जाना है क्या करना है आपको Tom, FM, SOM और Thermo ठीक है यह चार topics के अगर आप MCQs प्रिपेर कर लेते हो काफी अच्छी तरीके से तो आप 50 से 60 number बहुत easily score कर दोगे ठीक है guys, so इन सबी topics को आप अच्छे से करके चले जाना आप एक काफी अच्छा score maintain कर सकते हो SSC जहीं जैसे exam में ठीक है guys also आज के लिए वीडियों के लिए सिर्फ इतना है वीडियो अच्छे लेगी तो याप यूड जरू कर देना शेर जरू कर देना चैनल को subscribe जरू कर देना फ्योच रमें सभी updates के लिए ठीक है guys स्वाइज के लिए वीडियो में सफ इतना ही, with that said bye bye, take care and all the best